नमस्कार दोस्तों, देखिए आज लाइब्रेरियन जो ग्रेड थर्ड की एग्ज़ाम हुई है उसकी Answer Key के बारे में अपन इस वीडियो में बात करेंगे। सौ क्वेश्चन आपको पेपर फर्स्ट में पूछे गए थे, उसकी Answer Key आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करवाने वाले हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपको पूछा गया था जीके का, जहांगीर ने दल खम्बन या सेना के नियंत्रक की उपाधि किसको दी थी? तो ये गज सिंह को ये उपाधि दी थी। भारतीय सीमा पर पूर्व से पश्चिम की ओर, पूर्व से पश्चिम की ओर स्थित निम्नलिखित दर्रों को आपको व्यवस्थित करके बताना है। भारतीय सीमा यानी कि इंडियन जियोग्राफी में ये क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए इसका मैं आपको राइट आंसर बता देता हूँ। पूर्व से पश्चिम पूछा गया था, तो देखिए दीपू, जेलेपला, नीति और रोहतांग ला, ये दर्रे इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा जैन त्यौहार नहीं है? जैन त्यौहार इनमें से कौन सा नहीं है? तो देखिए महावीर जयंती बिल्कुल है। इसके अलावा दस लक्षण पर्व भी है, सुगंध दशमी पर्व भी है, बड़ी सातम इसका आंसर हो जाएगा। ये जैन धर्म का त्यौहार नहीं है। प्रसिद्ध राजस्थानी लोकगीत पाथल और पित्थल के नाम से रचना कौन करते थे? तो देखिए कन्हैयालाल सेठिया। फिर आपको प्रसिद्ध संगीतकार और विशेषता कौन सा सुमेलित नहीं है वो आपको बताना था। तो देखिए सारंगी का यहाँ पर आपको नहीं दे रखा है, आपको कमायचा का दे रखा है। तो देखिए कमायचा में यहाँ पर आपको सुल्तान खान दे रखा है, ये कमायचा का नहीं, ये किसका है? सारंगी का है ये, ठीक है। तो यही आपको सुमेलित नहीं दे रखा है, तो पहला ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी आपको जो तीनों ऑप्शन है वो सही दे रखे हैं, तो ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा। जुलाई 2022 में देखिए करंट अफेयर्स से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था। जुलाई 2022 में राजस्थान सरकार ने प्रदेश 11 नए खेल स्टेडियम कितने रुपए के प्रस्ताव का अनुमोदन किया है? देखिए पहले तो कितने खेल स्टेडियम है, तो 11 खेल स्टेडियम है, और कितने रुपए, तो साढ़े सोलह लाख करोड़ रुपए। ऑप्शन जो डी होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी सोलह करोड़ और पचास लाख रुपए इसका सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा संरक्षित क्षेत्र झुंझुनू जिले में स्थित नहीं है? तो खेतड़ी बांसियाल है, मनसा माता है, बीड़ है, गोगेलाव, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये झुंझुनू जिले में नहीं है। पन्ना धाय ने अपने ही बेटे के जीवन का बलिदान देकर किस राजकुमार की जान बचाई थी? तो उदय सिंह की जान बचाई थी। मोती भारत किस जिले में पारंपरिक कढ़ाई का नाम है? देखिए पाली इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर आपको सिंचाई परियोजना है, वो सिंचाई परियोजना कौन से जिले से संबंधित है ये आपको बतानी है, और आपको नीचे दिए गए कोड के आधार पर चयन करके बताना है। देखिए यहाँ पर जो तांकली है इसका जो संबंध हो जाएगा वो कोटा से होगा। अब देखिए तांकली कोटा आपको कौन से ऑप्शन में दे रखी है, ये हो जाएगा दो नंबर में, तो दो एक तीन चार जो ऑप्शन सी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
फिर देखिए अगला क्वेश्चन आपको दे रखा है, वो और कौन कौन से थे वो आपके पास में पेपर आप मिलान करके देख लेना। तीसरा ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। देखिए एसपी रेशनल डिस्ट्रिक्ट कार्यक्रम के अंतर्गत राजस्थान के किस जिले को दूसरा स्थान मिला है? तो देखिए करौली जिले को ये दूसरा स्थान मिला है। जुलाई 2022 में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कितने विशेष न्यायिक मजिस्ट्रेट न्यायालय खोलने की मंजूरी दी है? तो देखिए पाँच इसका आंसर हो जाएगा। राजस्थान की किस नदी को स्थानीय भाषा में वन की आशा के नाम से जाना जाता है? तो बनास नदी को जाना जाता है। कौन सी बनास संस्कृति का स्थल नहीं है? देखिए बालाथल है, गिलुंड है, ओजियाना है, लेकिन आपका तिलवाड़ा बाड़मेर इसका बनास संस्कृति से कोई लेना देना नहीं है। ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा। कौन सा युग में सही नहीं है? कौन सा युग में सही नहीं है? तो यहाँ पर देखिए आपको आनंद भवन जो तमिलनाडु दे रखा है, इसका संबंध है वो उत्तर प्रदेश या तमिलनाडु से नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। बाकी आपको जो तीन हैं वो सही दे रखे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुबार, नुसरत, नागफली, गजक ये किसके नाम है? तो देखिए मिठाइयों के नाम नहीं है। जोधपुर का जो मेहरानगढ़ दुर्ग है उसमें जो तोपें हैं उनके नाम है। ये क्वेश्चन पहले भी एक बार रीट के एग्जाम में भी पूछा गया था ये क्वेश्चन। तो ये देखिए यहाँ पर ऑप्शन जो सेकंड होगा, जोधपुर दुर्ग में स्थित तोपों के नाम है। गोपी जी भट्ट राजस्थान की किस लोक नृत्य शैली के कलाकार हैं? तो देखिए ये तमाशा के कलाकार हैं। भीलों में छेड़ा फाड़ना, छेड़ा फाड़ना क्या है? तो ये तलाक की एक रस्म होती है। मेवाड़ पुकार क्या है? तो ये इक्कीस सूत्रीय मांग पत्र है मोतीलाल तेजावत का। डेनमार्क जलसंधि किन दो महासागरों के मध्य स्थित है? तो डेनमार्क है वो आर्कटिक और उत्तरी अटलांटिक महासागर के बीच में है। तो ऑप्शन जो डी है वो इसका आंसर हो जाएगा। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है और नीचे देख कूट के आधार पर चयन करके बताना है। देखिए इनमें से आपको अगर ज़्यादा भी नहीं पता तो कम से कम ये तो पता है टायर ट्यूब का कारखाना कहाँ पर है? कांकरोली राजसमंद में है। यानी कि चार का एक आपको मिलान करना था। और देखिए चौथा में एक, आप देखिए चौथे में एक आपको केवल एक ही ऑप्शन दे रखा है, चौथे में एक, और ऑप्शन जो डी है वो इसका आंसर हो जाएगा। अब और बाकी तीन कौन कौन से हैं वो आप देख लेना। अगला क्वेश्चन आपको फिर से मिलान करना था। देखिए इसमें कामराजार बंदरगाह, कोलकाता हल्दिया और मारमा गाँव ये बंदरगाह कौन से महासागर को ये जोड़ते हैं? तो देखिए इसमें आपका जो ऑप्शन सी होगा वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि पहले का तीसरा होगा और दूसरे का पहला होगा। कामराजार ये हुगली नदी हो जाएगा और कोलकाता हल्दिया ये बंगाल की खाड़ी है और मारमा गोवा ये आपका अरब सागर हो जाएगा। फिर पूछा गया था कौन सा जोड़ा गलत है।
तो यहाँ पर देखिए स्टेपीज रूस, ये जोड़ा यहाँ पर क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। राजस्थान के किन जिलों में मध्यम काली मिट्टी पाई जाती है? मध्यम काली मिट्टी हाड़ौती प्रदेश में पाई जाती है, तो कोटा, बूंदी, झालावाड़ इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रांस और जर्मनी के मध्य सीमा कहलाती है। फ्रांस और जर्मनी के जो मध्य सीमा है वो मैगिनोट रेखा कहलाती है। थर्मोस्फीयर के बारे में कौन सा कथन आपको गलत दे रखा है, यानी सही नहीं है वो बताना है। तो थर्मोस्फीयर मेसोस्फीयर के नीचे स्थित है, ये आपको थर्मोस्फीयर के बारे में गलत कथन दे रखा है, यानी कि ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में एनीमिया मुक्त करने के लिए हर सप्ताह का कौन सा दिन शक्ति दिवस के रूप में आयोजित करना ये डिसाइड किया गया है? तो देखिए यहाँ पर जो मंगलवार आपको दे रखा है ऑप्शन डी, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सांचौरी नस्ल के जो मवेशी हैं, तो सांचौर कहाँ पर? जालौर में, तो ये जालौर सिरोही इसका आंसर हो जाएगा। नाथरा की पाल और थूर हुंडेर स्थान किस खनिज से संबंधित हैं? तो ये लोह अयस्क से संबंधित हैं। द इकोनॉमिक बुलेटिन किस विश्वविद्यालय की त्रैमासिक पत्रिका है? तो ये राजस्थान विश्वविद्यालय की त्रैमासिक पत्रिका है। कौन सा संस्थान है, इसकी स्थापना किस वर्ष की गई थी, ये आपको बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, एक दो तीन चार, आपको जिस तरीके से ये ऑप्शन में दे रखे हैं, यानी पहले का चौथा और दूसरे का दूसरा, तीसरे का तीसरा और पहले का चौथे का पहला, देखो इस तरीके से ये राजस्थान कला अकादमी, राजस्थान जो कला अकादमी इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ अट्ठासी में। राजस्थान ललित कला अकादमी इसकी जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ सत्तावन में है। जवाहर कला केंद्र है वो 1993 में है और रविंद्र जो मंच है वो है 1963 में, यानी कि आपका जो ऑप्शन पहला आपको दे रखा है ये इसका आंसर हो जाएगा। राजस्थान के पंडित शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इसका जो संबंध है वो संतूर वाद्य यंत्र से है। चंदूजी का गड्ढा और बोडीगामा बांसवाड़ा, तो ये तीर कमान उद्योग के लिए फेमस है। राजस्थान में पेरा खेल अकादमी की स्थापना किस स्थान पर की जाएगी? तो ये जोधपुर में इसकी स्थापना की जाएगी। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी तगड़ा क्वेश्चन है, आपको एग्जाम में ये क्वेश्चन है वो काफ़ी परेशान किया होगा आपने। इस क्वेश्चन का आंसर है इसमें थोड़ा सा डाउट है, लेकिन अगर मेरे हिसाब से आप कहें कि कौन सा आंसर होगा तो देखिए मैं ऑप्शन जो फर्स्ट है इसके अकॉर्डिंग आपको जवाब देना उचित समझूंगा, लेकिन ये फिर भी डाउट है, आप एक बार इसको किसी गाइड में या नोटबुक में देख लेना। फिर अगला क्वेश्चन दिया गया है सालर, सालर वन जो है या सालर के जो जंगल हैं वो कहाँ पर पाए जाते हैं? तो देखिए अलवर में मुख्य रूप से पाए जाते हैं, तो अलवर, उदयपुर, सिरोही और अजमेर जिले ये इसका राइट आंसर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र और स्थापना का स्थान सही नहीं है, यानी कि कौन सा गलत है वो आपको बताना था। देखिए जय भूमि जोधपुर में नहीं है, ये आपकी जयपुर में है, तो ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। कौन सा युद्ध कब लड़ा गया था? तो देखिए तराइन का जो युद्ध है ये आपका ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ा गया था। सारंगपुर का जो युद्ध है वो चौदह सौ सैंतीस में लड़ा गया था। खातौली का पंद्रह सौ सत्रह में और गिरी सुमेल का जो युद्ध है पंद्रह सौ चौवालीस में लड़ा गया था। तो ये आप देख लेना कौन से ऑप्शन में वो इसका आंसर हो जाएगा। तारा भांति के टीले पाए जाते हैं। तारा भांति के जो टीले हैं वो आपके मोहनगढ़ सूरतगढ़ में पाए जाते हैं। राजस्थान बांगर में सम्मिलित इनमें से कौन सा नहीं है? तो देखिए इनमें से जो छप्पन का मैदान है वो राजस्थान बांगर में सम्मिलित नहीं होता। कौन सा ज्वालामुखी भूमध्य सागर में स्थित नहीं है? भूमध्य सागर में इनमें से कौन सा नहीं है? तो कोह ए सुल्तान ये भूमध्य सागर में नहीं है। कौन सा कथन सही है? तो राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ पर आपका? बीकानेर में, बिल्कुल ये कथन आपको सही दे रखा है, बाकी आपको तीनों ही गलत दे रखे हैं, तो ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा। भरतपुर बर्ड पैराडाइज ये एक पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? तो देखिए मार्टिन्स इवांस इसके लेखक हैं, ऑप्शन सी। जून 2022 में राजस्थान में ड्रोन एक्सपो 2022 का आयोजन किस शहर में किया गया? तो जयपुर में इसका आयोजन किया गया। डग गंगधर उच्च भूमिया ये किसका हिस्सा है? तो ये बूंदी का हिस्सा है और बूंदी हाड़ौती के पठार में आता है। इसका मतलब ऑप्शन जो फर्स्ट है वो इसका आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है? देखिए घग्गर नदी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। राजस्थान मरुधरा बैंक को किस संस्था के सहयोग से चार मोबाइल एटीएम वैन उपलब्ध करवाई गई हैं? तो देखिए यहाँ पर आपका जो ऑप्शन सी है नाबार्ड, ये इसका आंसर हो जाएगा। राजस्थान राज्य में प्रचलित सागड़ी प्रथा तो बंधुआ मजदूर प्रणाली से सागड़ी प्रथा का संबंध है। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबंधित है? विक्टोरिया जलप्रपात तो देखिए जेम्बेजी नदी से संबंधित है। लोकनाट्य की कला को बढ़ावा देने के लिए किस थिएटर की स्थापना की गई है? तो देखिए रामप्रकाश रंगमंच या रामप्रकाश थिएटर की स्थापना महाराजा राम सिंह द्वितीय के द्वारा की गई थी। ऑप्शन फोर्थ इसका आंसर होगा। कौन सा पर्वत और कौन सी अवस्थिति सही नहीं है वो आपको इसमें बताना था। देखिए ग्रेट डिवाइडिंग रेज अंटार्कटिका ये आपको गलत दे रखा है, ऑप्शन सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। पैरा शूटिंग वर्ल्ड कप 2022 में 10 metre air rifle standing S H one event में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो अवनी लेखरा ने जीता है। मई 2022 में तीन दिवसीय शिखर पर्व का शुभारंभ किस स्थान पर किया गया? तो इसका शुभारंभ माउंट आबू में किया गया है। कौन सा एक प्रकार का पहाड़ी किला नहीं है? पहाड़ी किला कौन सा नहीं है? तो मेहरानगढ़ चिड़ियाटूक पहाड़ी पर आता है, तारागढ़ बीठली पहाड़ी पर आता है, जालोर भी पहाड़ी किला है, लेकिन भैंस रोडगढ़ ये एक जलदुर्ग की श्रेणी में आता है, ये पहाड़ी किला नहीं है, तो ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा।
फिर देखिए कौन सा संरक्षित क्षेत्र जिला सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। तो शाकंभरी सीकर झुंझुनू है, रोटू इसका संबंध झुंझुनू से नहीं है, नागौर से है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। बाकी दोनों आपको सही दे रखे हैं। परिवर्तित क्षेत्र विकास उपागम माडा कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो देखिए उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी में शुरू किया गया था। लाल लकड़ी और ताड़ के पेड़ किस प्रकार के जंगल में पाए जाते हैं? तो ये उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षावन में पाए जाते हैं। अभी हाल ही में अप्रैल 2022 में राजस्थान का सोलहवां कंजर्वेशन रिजर्व है, तो ये तो रणखार जालोर आप सभी को पता होगा, काफ़ी चर्चा में रहा था। निम्नलिखित में से कौन सा पर्वतीय चोटी और उसकी ऊंचाई मीटर में कौन सा सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए अचलगढ़ जो है वो 1280 नहीं है बल्कि कहाँ कितनी है, 1381 है, तो ये आपको गलत दे रखा है, बाकी तीनों सही हैं, इसलिए ऑप्शन सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। गेटोर स्थित कछवा शासकों की जो छतरियाँ हैं वो कौन से किले की तलहटी में मिलती हैं? तो देखिए नाहरगढ़ में ये मिलती हैं। नारायणी माता का जो मेला है वो अलवर में भरता है, कौन सी तिथि को भरता है ये आपको बताना था। तो वैशाख शुक्ल एकादशी को ये मेला भरता है। राज्य की पहली ऐसी ग्राम पंचायत कौन सी बनी है जहां बिजली के तारों की अंडरग्राउंड लाइनें बिछाई गई हैं? तो देखिए ये Mandalgarh Bhilwara, option second. Rajasthan domestic travel mart 2022 का आयोजन स्थल कौन सा है? तो जयपुर में ये आयोजित किया गया। बछावतों की हवेली, रामपुरिया हवेली, गुलेछा की हवेली, सेठियों की हवेली कहाँ पर है? तो देखिए रामपुरिया हवेली का आप सभी को पता होगा, बीकानेर इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये सभी हवेलियाँ बीकानेर में है। लोक देवता तेजाजी महाराज का पवित्र जो स्थान है बांसी दुगारी, ये कहाँ पर है? बूंदी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था, कौन सा राजधानी शहर डेन्यूब नदी के तट पर स्थित नहीं है? कौन सा राजधानी शहर डेन्यूब नदी के तट पर नहीं है? तो बुडापेस्ट है, बेलग्रेड है, वियना है, रोम, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में गोल क्रांति संबंधित थी, तो गोल क्रांति का जो संबंध है वो किससे है? आलू से है। गीत गोविंद किस शैली से संबंधित ये आपकी पेंटिंग है? तो ये मेवाड़ शैली से संबंधित है। थॉर्नवेट के वर्गीकरण के अनुसार कौन उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय जलवायु से या प्रतिनिधित्व करता है? तो देखिए E dash E A dash D, ये इसका आंसर हो जाएगा। तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का जो मंदिर है वो तो जूनागढ़ बीकानेर में है, लेकिन तैंतीस करोड़ देवी देवताओं की जो साल है वो आपकी कहाँ पर है? मंडोर जोधपुर में है। देखिए कौन सी संधि और कौन से वर्ष में हुई थी ये आपको बतानी है। तो देखिए वर्साय की जो संधि है वर्साय की जो संधि है ये आपकी हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस में। इसके बाद में पेरिस की जो संधि है वो सत्रह सौ तिरासी में हुई थी और ट्राइनोन की जो संधि है वो आपकी 1920 में हुई थी और लोकार्नो की जो संधि है वो 1925 में हुई थी। यानी कि दो चार एक और तीन, दो चार एक तीन यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन नंबर जो सेकंड है इसमें दे रखा है, ये इसका आंसर हो जाएगा। पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए हाथी गांव स्थापित किया गया, तो देखिए कुंडा गांव कुकस इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपको सम्मिलित करने वाला दे रखा है, कौन सा जो मंदिर है वो कहाँ पर है ये आपको बताना है। देखिए खजुराहो का जो मंदिर है वो किराड़ू बाड़मेर में है। हर्षद माता का जो मंदिर है वो आभानेरी दौसा में है। जूना पत्थरसर मंदिर है वो आपका बाड़मेर में है। पारा नगर जो मंदिर है वो आपका अलवर में है और श्रृंगार चंवरी मंदिर ये आपका हो जाएगा चित्तौड़गढ़ में। यानी कि एक दो तीन चार पाँच ये आपको जिस क्रम में दे रखे हैं इसी क्रम में इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। मामादेव कुंड किस जिले में अवस्थित है? ये तो ये कुंभलगढ़ राजसमंद में स्थित है। अब राजस्थान में राजकीय चिकित्सा संस्थानों में निःशुल्क आईपीडी और ओपीडी उपचार योजना का नाम क्या होगा? तो देखिए मुख्यमंत्री निःशुल्क निरोगी योजना, ऑप्शन जो सी है वो इसका आंसर हो जाएगा। मकर रेखा नहीं गुजरती है, मकर रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? तो युगांडा, केन्या और सोमालिया से मकर रेखा नहीं गुजरती है। मंगला, भाग्यम और ऐश्वर्या ये क्या हैं? तो ये बाड़मेर में जो क्रूड तेल है उसके भंडार हैं। राजस्थान सरकार ने पर्यावरण संरक्षण के प्रति आमजन को शिक्षित व जागरूक करने के उद्देश्य से किन वाटिकाओं का निर्माण एक जुलाई से प्रारंभ किया है? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा लवकुश वाटिका। चंपाकली महिलाओं के शरीर के किस भाग को सुशोभित करती है? तो चंपाकली जो है वो एक गले का आभूषण है। फिर मृदा राजस्थान और कौन से जिले में, ये आपको सम्मिलित करना था। देखिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। लाल रेतीली जो मिट्टी है वो कहाँ पर पाई जाती है? जोधपुर, नागौर, पाली, जालोर, चूरू और झुंझुनू में पाई जाती है। इसके अलावा पीली भूरी रेतीली मिट्टी तो ये नागौर पाली में पाई जाती है। लवणीय जो मिट्टी है वो नागौर, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर है। और भूरी रेतीली मिट्टी है ये आपको पाली, सिरोही, सीकर और झुंझुनू में, यानी कि चार तीन दो एक ये आपको पहले ऑप्शन में दे रखा है। ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए साइकोलॉजी के जो बीस क्वेश्चन है इसकी बात करेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में। साइकोलॉजी से रिलेटेड आपको एक अलग से वीडियो प्रोवाइड करवाया जाएगा, उसमें पूरे बीस क्वेश्चन के आंसर आपको बताए जाएंगे। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में आप शेयर ज़रूर कर दें और आप लगातार हमसे जुड़े रहें ताकि नेक्स्ट जो Answer Key है वो भी आपको जल्दी प्रोवाइड हो सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपके इस जो पेपर है इसमें कितने क्वेश्चन सही होते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। धन्यवाद।